haryana का बजट सत्र आज से शुरू हो रहा है और ऐसे में आ, सबकी अपेक्षाएं हैं, पूरा राज्य ये चाह रहा है कि अर्थव्यवस्था को कैसे बूस्टर डोज दिया जाए और उस दिशा में ये जो बजट है वो बेहद महत्वपूर्ण है। हमारे साथ हमारे सहयोगी कमल कौशिक भी हैं और उनके साथ haryana सरकार के मंत्री मूलचंद शर्मा मौजूद हैं। कमल, ओवर टू यू।
धन्यवाद आदर्श। हमारे साथ haryana के कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा जी मौजूद हैं। इनके पास बहुत महत्वपूर्ण विभाग है, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है, जियोलॉजी है, माइंस भी इनके पास है। लेकिन सबसे ज्यादा अगर बात होती है तो वो ट्रांसपोर्ट की होती है, परिवहन विभाग की होती है। ऐसे में अगर haryana की गति को रफ्तार और ज्यादा कोई देता है तो वो haryana रोडवेज देता है। आइए बजट से पहले, Budget Session से पहले बातचीत करते हैं haryana के कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा जी से। शर्मा जी, बजट इस बार का बहुत खास रहने वाला है, ये सत्ता पक्ष कह रहा है। उम्मीद haryana के हर वासी को है, हर हरियाणवी को है कि इतने सुझाव मुख्यमंत्री मनोहर लाल बैठकों को लेकर ले रहे हैं, हर वर्ग का ख्याल रखने का दावा किया गया है। ऐसे में बतौर कैबिनेट मंत्री, बतौर haryana के एक वासी, आपके सुझाव इस बजट में क्या हो सकते हैं? आपने अपनी तरफ से क्या सुझाव दिए हैं?
जो haryana का जो Budget Session है, ऐतिहासिक Budget Session होगा और मुख्यमंत्री जी स्वयं वित्त मंत्रालय स्वयं देख रहे हैं। उसने पूरे प्रदेश के हर लोगों से सुझाव लिए हैं, चाहे व्यापारी हो, कर्मचारी हो, किसान हो, मजदूर हो, छोटा व्यापारी हो या उद्योगपति हो। हर चीज का विशेष ध्यान रखा गया भाई इस बजट में किन लोगों को किस, क्या क्या लोगों की तकलीफ है उनको दूर करा जाए, क्या क्या उनकी मदद करी जाए, ये हब रचा लिया गया। और मेरे जहाँ परिवहन महकमा है, बहुत बड़ा महकमा, गरीब का हवाई जहाज है और गरीब आदमी की दूरी तय करता है आदमी, और जो एनवायरनमेंट से भी बचाव करता है। जो बार बार जो एनवायरनमेंट जो, अ, की बात आती है एनसीआर के इलाके में, वो सब सबसे बड़ा महत्वपूर्ण परिवहन विभाग है। और छोटी गाड़ियां ना चल करके परिवहन में ज़्यादा से ज़्यादा लोग सफ़र करें, अपनी पर्सनल गाड़ियों को भी यूज ना करें और सरकारी गाड़ी का यूज करें, सरकारी बसों की सेवाओं के सेवा लें। और इसलिए क्या है कि हमने मुख्यमंत्री जी के सामने जो परिवहन की तरफ से रखा है कि haryana में ज़्यादा से ज़्यादा रोडवेज की बसों का बेड़ा बढ़ाया जाए।
तो कितना बेड़ा बढ़ने वाला है, क्या उम्मीद करे haryana की जनता? क्योंकि अभी भी कई रूट्स ऐसे हैं जैसे गांव के लगते कोई क्षेत्र होते हैं, वहां पर कई बार लोगों की शिकायतें होती हैं कि यहाँ पे haryana रोडवेज फेवरेट है सबकी, इसमें कोई शक की बात नहीं, लेकिन वो चाहते हैं कि सर्विस जो हो वो टाइम टू टाइम हो और ज्यादा समय ना वहां पर खड़ा रहना पड़े haryana रोडवेज की इंतजार में। तो क्या, आ, आपका पूरा प्लान है कि आने वाले वक्त में क्या और बेड़े में कितनी बसें शामिल हो सकते हैं? क्या प्रस्ताव आपने haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल के सामने रखा होगा ताकि मोहर लगे अंतिम?
मुख्यमंत्री ने जो घोषणा करी है बेटियों को बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के जिस नारे को मुख्यमंत्री देश के प्रधानमंत्री जिस नारे को दिया है, पानीपत से उसी के तहत हमने 600 बसें बेटियों के कॉलेज स्कूल के लिए लगाई हैं, जो बेटियां स्कूल आने जाने में कोई परेशानी ना हो। उस उसकी तरफ भी हमें मुख्यमंत्री ने संज्ञान में रखते हुए कि बसें बढ़ानी है। और दूसरा क्या है कि बेड़े में नई बस लानी है, उसके लिए 1000 बस और एक है, 250 मिनी बस है और 150 लग्जरी बस है और पचास अठारह हम पहले पचास वोल्वो बसों का बेड़ा हो।
तो ये, ये बजट में देखने को मिलेगा ये बातें हमें, ये कि बेड़े में शामिल होंगी कई बसें और परिवहन विभाग को और मजबूत किया जाएगा और लोगों को सुविधा दी जाएगी, ये सब कुछ बजट में देखने को मिलेगा हमें।
नहीं, बजट तो बजट में बिल्कुल देखने अवश्य मिलेगा, पर मुख्यमंत्री ने ये भी कह दिया इनका आप टेंडर लगाइए और जल्दी जल्दी बस लीजिए। तो बजट से पहले ही मुख्यमंत्री का इस बेड़े को बढ़ाना है और इस बेड़े में ज़्यादा ज़्यादा शामिल करना है कि लोगों की सुविधा का है। जहाँ चिकित्सा है, हेल्थ है, वहीं यातायात है, इसमें कोई कमाई का साधन नहीं है रोडवेज, ये तो लोगों की सुविधा देने का काम है। और इस बयालीस कैटेगरी ऐसी है जो सब सब्सिडी है, फ्री भी हैं, जो लोग सफ़र करते हैं उनका भी ध्यान रखा है, ध्यान रखा गया है। इसी बेड़े को बजाना बहुत ज़रूरी है कि बहुत लंबे समय से कि लोगों के पिछले चार साल में कुछ 809 बस, 150 बस आई थी अपने समय में, उससे पहले चार साल ये हड़तालबाजी चलती रही, बसें हम नहीं ले पाए थे। पर हमें इस बेड़े को पूरा करना है और जल्दी से जल्दी इस बेड़े को पूरा करेंगे और हजार बस इसके बाद हजार बस अगले उसमें लगे।
माइंस है, जियोलॉजी है, बाकी डिपार्टमेंट को लेकर क्या कहेंगे आप, क्या उम्मीदें करें?
नहीं, माइनिंग जियोलॉजी है जो अपना जो माइंस है, ये बहुत चर्चित पूरे देश में प्रदेश में रहा। haryana में माइंस बहुत कम है, छोटा सा पार्ट है, ज़्यादा नहीं है। या यमुना सैंड है, यमुना की बात करें, बोल्डर की बात करें, या दादरी, भिवानी या नारनौल की बात करें, इन जिलों में माइनिंग होती है। बाकी तो सारा haryana है नहीं। और इसके साथ साथ चर्चित ज़्यादा चर्चा ज़्यादा और माइनिंग का तो सुप्रीम कोर्ट न्यायपालिका में है कि अरावली का इलाका है, चाहे मेवात की बात करें, गुड़गामा की बात करें, फरीदाबाद की बात करें, या उनके क्षेत्र नारनौल महेंद्रगढ़ में कोई अरावली के एरिया में है, अभी बहुत बड़ा हिस्सा जो माइंस का है, माइनिंग का है, वो सुप्रीम कोर्ट न्यायपालिका में है। मेरा मानना है कि न्यायपालिका न्यायपालिका जब करेगी haryana को लाभ मिलेगा। और जितने राजस्थान से जो ट्रक आते हैं, राजस्थान की माइन खुली हुई है, और जो एनसीआर के लोगों को लाभ मिलेगा, और लंबी जो, जो पेट्रोल डीजल फूकता है उससे भी बचत अपने प्रदेश को होगी। और इसके साथ साथ जहां माइनिंग की बात आपने कही है, और माइनिंग पे जितना पिछले पूर्व की सरकारों की बात करें, कहीं ढाई सौ करोड़, कहीं दो सौ करोड़ माइनिंग, आज मैं कहा हज़ार करोड़ के आसपास माइनिंग का हमने कलेक्शन पिछले उसमें भी हज़ार करोड़ का, इस बार भी हज़ार के आसपास। कोविड इसमें एनजीटी में भी दो दो महीने माइंस बंद रही, कोरोना के समय में माइनिंग बंद रही और किसान आंदोलन में भी हड़ताल पर चल नहीं पाया। पर ये मान के चलते कि सब के बाद हज़ार के आसपास हम रेवेन्यू का कलेक्शन होगा और जो ये बहुत बड़ा एक कलेक्शन हुआ।
एक अंतिम सवाल है, विपक्ष भी सवालों की लिस्ट तैयार कर रहा होगा, आपके डिपार्टमेंट्स को लेकर भी जाहिर तौर पर सवाल होंगे और जवाब भी आप देते नजर आएंगे विधानसभा में। क्या आपकी तैयारी है, विपक्ष को कैसे जवाब देंगे?
विपक्ष की अपनी भूमिका, विपक्ष को अपना जवाब रखने और विपक्ष को अपनी भूमिका निभानी चाहिए और जायज निभानी चाहिए, जो एक्चुअल हो उसी पे बात करनी चाहिए। और विपक्ष का जो भी जवाब देंगे, जो मित्र साथी विधायक लाएंगे, उसका एक एक जवाब हरियाणा सरकार देगी और जो मेरे लायक हो मैं पूरी तैयारी के साथ जवाब दूंगा।
बहुत बहुत शुक्रिया हरियाणा के कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा जी, जिन्होंने कहा कि वो तैयार है, विपक्ष को अपनी भूमिका निभानी चाहिए और वो हर सवाल का जवाब भी देंगे। और साथ ही संकेत मिल चुके हैं कि इनके डिपार्टमेंट्स को लेकर बजट में क्या कुछ देखने को मिल सकता है। और यही हम कहना चाहते हैं कि हरियाणा के लोगों की जो भी उम्मीदें हैं वो उम्मीदें उस बजट में दिखनी चाहिए जो सुझावों वाला बजट कहा गया है। आदर्श।
बिल्कुल जाहिर तौर पर कमल, और ट्रांसपोर्ट परिवहन मंत्रालय किस तरीके से ये किसी भी प्रदेश के, पूरे देश के रीढ़ की हड्डी होती है अर्थव्यवस्था को मजबूत गति देने के लिए, और ऐसे में एक अहम मंत्रालय मूलचंद शर्मा के पास है और लगातार उसे तेज गति देने का काम भी किया जा रहा है। बजट में जो बड़ी बातें कही गई है मूलचंद शर्मा की तरफ से, देखने वाली बात होगी कि उन सब कुछ को क्या इंक्लूड किया जाता है और आगे आने वाले दिनों में किस तरीके से राज्य की अर्थव्यवस्था ट्रांसपोर्ट के जरिए से ही पटरी पर दौड़ते नजर आएगी। शुक्रिया कमल आपका जुड़ने के लिए और वहां पर मूलचंद शर्मा से बात करने के लिए। लेकिन जो बड़ी बात है, Khabrain Abhi Tak से मूलचंद शर्मा ने कही है, वो आपको जल्दी से बताते हैं कि इस बार कई नई जो बसें हैं वो बेड़े में शामिल की जाएंगी। बजट के लिए हमने प्रदेश के हर वर्ग का सुझाव लिया है, हर वर्ग के सुझाव के बाद इस बजट को तैयार किया गया है, हर वर्ग का ध्यान रखा गया है। ट्रांसपोर्ट सेक्टर के लिए काफी अहम इसमें बसों को जोड़ा जाना है।